Hello everyone, welcome to my YouTube channel. आप सभी का स्वागत है हमारे आज के इस वीडियो में। और फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं ग्रुप डी से जुड़े चार बड़े अपडेट। तीन अपडेट यहाँ पे ज्वाइनिंग के रिगार्डिंग हैं। तीन अलग अलग डिवीज़न से ज्वाइनिंग लेटर कल की डेट में स्टूडेंट को रिसीव हुए हैं, वो मैं आपको दिखाने वाला हूँ कौन कौन से डिवीज़न है। उसके अलावा एक आरटीआई का रिप्लाई हमारे पास आया है, वो आरटीआई का रिप्लाई हम देखेंगे। बेसिकली उसमें सेकंड डीवी के लिए पूछा गया था, तो क्या आंसर यहाँ पे railway की तरफ से किया गया है। तो चार अपडेट आपको इस वीडियो में मिलने वाले हैं। छोटा सा वीडियो रहेगा हमेशा की तरह, मेक श्योर कि आप वीडियो एंड तक देखें। चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लेना, क्योंकि छोटे लेंथ के वीडियो में पूरी ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन आपको हमारे चैनल पर दी जाती है। साथ ही डिस्क्रिप्शन में दिए गए मेरे टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे सारे जो पीडीएफ है या फिर जो भी जानकारी है वीडियो से पहले वहाँ पे अपडेट की जाती है, तो आप टेलीग्राम ग्रुप भी ज्वाइन कर लेना। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले यहाँ पे जो ज्वाइनिंग लेटर है स्क्रीन पर आप लोग देख रहे हैं, बाई पोस्ट ही ज्वाइनिंग लेटर स्टूडेंट को रिसीव हुआ है। ऊपर यहाँ पे आप देखेंगे ग्रुप डी का ही ज्वाइनिंग लेटर है, ग्रुप डी यहाँ पे लिखा हुआ है। और अगर बात करें कि कहाँ का है तो आप लोग देख सकते हैं वेस्ट सेंट्रल railway Jabalpur, यानी कि भोपाल की तरफ से यहाँ पे स्टूडेंट को ये ज्वाइनिंग लेटर रिसीव हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे जो है भोपाल का ये पहला ज्वाइनिंग लेटर अभी तक सामने आया है। तो इस वाले जोन पे भी अब जो स्टूडेंट है उनको ज्वाइनिंग लेटर्स मिलने स्टार्ट हो जाएंगे। बात करते हैं अगले अपडेट की। अगला यहाँ पे जो ज्वाइनिंग लेटर है ये कल रात को ही स्टूडेंट को जो है बाय मेल रिसीव हुआ है। अगर बात करूं कि कहाँ का है तो आप लोग देख सकते हैं डिविजनल ऑफिस मुंबई, यानी कि ये आपका सेंट्रल railway में मुंबई डिवीजन का ज्वाइनिंग लेटर है। यहाँ पे स्टूडेंट का नाम है सी एन डब्ल्यू, यानी कि कैरेज एंड वेगन की इनको पोस्ट मिली है। तो मुंबई में अगर आपका जो है मतलब सेंट्रल railway में अगर आपका मुंबई डिवीजन है और सी एन डब्ल्यू की पोस्ट आपको मिली है तो यहाँ पे ज्वाइनिंग लेटर स्टूडेंट को मिलने स्टार्ट हो गए। बाय मेल इनको मिला है। Appointment in erstwhile group D of level one, recruitment on central railway. आगे इसमें देख लेते हैं, you have been empanelled by R R C for the above post. Above यानी कि सी एन डब्ल्यू पोस्ट इनको मिली है। And your name has been recommended to Mumbai division. Mumbai division पे इनका डाटा जा चुका है by RRC of this railway. As such it has been decided to engage your erstwhile group D category level one in central railway Mumbai division. Thus you are advise to attend this office बारह पाँच। ठीक है, तो बारह पाँच दो हज़ार तेईस को इनको साढ़े दस बजे बुलाया गया है। एड्रेस मुंबई का रहेगा यहाँ पे डिवीजन का। और डॉक्यूमेंट इन्होंने बताए हैं भाई क्या क्या डॉक्यूमेंट आपको लेके जाने हैं, तो डॉक्यूमेंट भी आप देख सकते हैं। ऑल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन यानी कि टेंथ, I T I, diploma जो भी आपने किया है वो लेके जाना है। Document for proof, date of birth में आपकी जो है टेंथ की मार्कशीट लग जाती है। कास्ट का सर्टिफिकेट लेके जाना है, S C, S T, O B C से अगर आप बिलोंग करते हैं। पंद्रह पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपको लेके जाने हैं और प्रेजेंट परमानेंट एड्रेस प्रूफ आपको लेके जाना है। बैंक की पासबुक और जेरोक्स कॉपी लेके जानी है जिसमें अकाउंट नंबर, I F S C code होना चाहिए, इंक्लूडिंग टू कैंसिल चेक। ठीक है, साथ में पैन कार्ड और आधार कार्ड आपको लेके जाना है। ये सारे डॉक्यूमेंट यहाँ पे लगने वाले हैं at the time of joining. साथ ही यहाँ पर फ्री ट्रैवलिंग पास भी इनको मिला है। एस टी I think SC category के स्टूडेंट हैं, तो ट्रैवलिंग पास भी इस तरह से यहाँ पर इनको अटैच करके भेजा गया है, तो यहाँ पे जो है ट्रैवल करना भी इनके लिए फ्री रहेगा, ठीक है। तो ये यहाँ पे दूसरा अपडेट था। बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। अगला जो यहाँ पे हमारा ज्वाइनिंग लेटर है ये बेसिकली अंबाला कैंट यानी कि नॉर्दर्न railway के अंबाला डिवीजन की तरफ से है और ये कल की डेट में स्टूडेंट को बाय पोस्ट रिसीव हुआ है। अब यहाँ पे ज्वाइनिंग लेटर पहले देख लेते हैं, फिर एक प्रॉब्लम भी स्टूडेंट को आई है उसके बारे में बात करेंगे। यहाँ पे इनको ट्रैक मेंटेनर की पोस्ट मिली है। बुलाया कब गया है? 15/5/2023 को बुलाया गया है। बाय पोस्ट ये लेटर रिसीव हुआ है, लेकिन प्रॉब्लम ये है, कुछ स्टूडेंट का कहना है कि हमें सिर्फ एक ही पेज यहाँ पे रिसीव हो रहा है, अटेस्टेशन फॉर्म, कैरेक्टर का फॉर्मेट, वो हमें रिसीव नहीं हुआ है। तो काफ़ी स्टूडेंट इस बारे में बोल रहे हैं, तो आपको मैं सजेस्ट करूंगा इसका सिंपल सा एक सॉल्यूशन ये है। सबसे पहले तो ये ज्वाइनिंग लेटर आप देख लीजिए, यहाँ पे सारे डॉक्यूमेंट वगैरह क्या क्या आपको ले जाने हैं वो सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि जैसे आपको अटेस्टेशन फॉर्म या कैरेक्टर का फॉर्मेट नहीं मिल रहा है, तो कुछ जोन में क्या है कि जैसे आपकी आ, जो वेबसाइट है डिवीज़न पे आपको जाना है, वेबसाइट पे जाके डिवीज़न में जाके, जैसे वहाँ पे अगर मैं बात करूँ शायद मुरादाबाद में, वहाँ पे उन्होंने पीडीएफ अवेलेबल करा रखी है, ठीक है। तो जिनको आ, वहाँ पे आ, बाय पोस्ट या बाय मेल में रिसीव नहीं हो रही, वो वेबसाइट पे जाके वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। अब जैसे अंबाला की अगर मैं बात करूँ तो अंबाला में जो डिवीज़न वाला सेक्शन है वेबसाइट पे, वहाँ पे पीडीएफ कोई अवेलेबल नहीं है। तो इस केस में आप क्या कर सकते हैं, इस केस में आप ये कर सकते हैं, आपका कोई फ्रेंड है जो आप ही के डिवीज़न से बिलोंग करता है, अगर उसके पास पीडीएफ है तो आप उससे कॉन्टैक्ट करके उससे वो पीडीएफ लेके प्रिंट आउट करा सकते हैं। या फिर टेलीग्राम ग्रुप है, जैसे टेलीग्राम ग्रुप में जिससे भी आप जुड़े हुए हैं वहाँ पे कोई स्टूडेंट है, कुछ टेलीग्राम ग्रुप ऐसे हैं जो पर्टिकुलर डिवीज़न वाइज हैं, ठीक है, वहाँ पे आप जो है रिक्वेस्ट कर सकते हैं कि किसी के पास पीडीएफ है तो वो आपको दे दे, वहाँ से आप प्रिंट आउट करा सकते हैं। अगर कोई भी सोल्यूशन नहीं है तो फिर आप आरआरसी से कांटेक्ट कर सकते हैं कि सर हमें ऐसे डॉक्यूमेंट जो है वो रिसीव हुए हैं लेकिन उसमें आपका फॉर्मेट नहीं है, तो वो कहाँ से हमें अवेलेबल कराना है, ठीक है। क्योंकि ज्वाइनिंग में आप कोई भी जो है लापरवाही नहीं बरत सकते, तो आप आरआरसी से कॉन्टैक्ट भी कर सकते हैं। बाकी अगर आपके किसी फ्रेंड सर्कल में सेम डिवीजन का आपको मिल जाता है तो आप उनसे लेके प्रिंट आउट करा के उसको तैयार करा सकते हैं। चलिए बढ़ते हैं अगले अपडेट की तरफ। तो हमारा आज का ये लास्ट अपडेट है, नॉर्दर्न railway में एक बेसिकली आरटीआई लगाई गई थी और इस आरटीआई का रिप्लाई जो है वो आया है। बेसिकली इस आरटीआई में ये पूछा गया था कि जो स्टूडेंट ज्वाइन करने के बाद जॉब को छोड़ देंगे वो सीट्स के लिए बाकी स्टूडेंट को कब बुलाया जाएगा। तो क्या यहाँ पे रिप्लाई हुआ है एक बार मैं आपको दिखा देता हूँ। In reference to your above RTI, this is to inform that those vacancies which occur due to leaving railways after joining, यानी कि ज्वाइन करने के बाद जो पोस्ट को छोड़ देंगे, are filled in next selection suitability as per procedure of recruitment policy, ठीक है। अब इनका कहना है कि पॉलिसी के अकॉर्डिंग नेक्स्ट सिलेक्शन सुटेबिलिटी के अकॉर्डिंग जो प्रोसीजर है उसमें उसको भरा जाएगा। अब यहाँ पे दो प्रोसीजर हैं। एक प्रोसीजर तो ये है कि भाई अगर कोई एक साल के अंदर जॉब छोड़ देता है तो उसके बाद तो यहाँ पे सेकंड डीवी थर्ड डीवी में उस सीट को इंक्लूड करके और वहाँ पे स्टूडेंट को बुला के वो सीट भरी जाती है। लेकिन अगर कोई एक साल यानी कि काफ़ी दिन के बाद अगर छोड़ता है, डेढ़ साल दो साल बाद, तो फिर वो नेक्स्ट आपकी जो वैकेंसी है उसमें चली जाती है, यानी कि वो न्यू वैकेंसी में काउंट की जाती है और उसमें उसकी पोस्ट निकाली जाती है। तो ये बेसिकली यहाँ पे कहा गया इस आरटीआई में। तो देखो अगर कोई इंस्टेंट छोड़ देता है, ट्रेनिंग के बाद छोड़ देता है, एक दो महीने करके छोड़ देता है, छः महीने सात आठ महीने तक भी अगर कोई छोड़ देता है, तो शायद वो सेकंड डीवी थर्ड डीवी का प्रोसेस अगर तब तक चल रहा है तो उसमें उस सीट को इंक्लूड कर दिया जाता है। अगर लंबे समय के बाद कोई जॉब छोड़ता है फिर वो नेक्स्ट वैकेंसी में ही एड ऑन करके वैकेंसी आती है, ठीक है। तो ये चार अपडेट आए थे और ऐसी अपडेट्स आपको हमेशा मिलते रहेंगे। आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ इसको, अ, सब्सक्राइब कर लेना है चैनल को और बेल आइकन को प्रेस कर लेना है ताकि नेक्स्ट वीडियो का अपडेट भी आपको मिल जाए।